Zaika India ka YouTube channel पर आज हम आपके लिए लेकर आए हैं Instant सूजी के हलवे की रेसिपी। इसकी रेसिपी बहुत ही क्विक और सिंपल है। आप हमारे बताए हुए तरीके से इसे बनाएंगे तो बिल्कुल परफेक्ट आपका halwa बनकर तैयार होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। halwa बनाने के लिए सबसे पहले हम ड्राई फ्रूट को घी में रोस्ट कर लेंगे। तो हमने एक टेबलस्पून किशमिश, एक टेबलस्पून बादाम और एक टेबलस्पून काजू लिए हैं। तो 30 से 35 सेकंड के लिए हम इन ड्राई फ्रूट्स को घी में अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी आप यहाँ पर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स को हमने लो फ्लेम पर 30 से 35 सेकंड तक रोस्ट करने के बाद पैन में से निकाल लिया है और उसी पैन में हमने 5 से 6 टेबलस्पून desi ghee और ऐड कर दिया। घी मेल्ट हो जाने के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे एक कप सूजी और इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर सूजी की घी में अच्छे से भुनाई करेंगे। जितने अच्छे से हम सूजी की भुनाई करेंगे उतना ही परफेक्ट हमारा halwa बनकर तैयार होगा। अगर हमने सूजी की भुनाई थोड़ी कम की होगी तो halwa सही नहीं बनेगा, हलवे में एक चिपचिपाहट सी होगी। तो परफेक्ट halwa बनाने के लिए हमें इसे लगातार चलाते हुए भूनते रहना है। सूजी के इस हलवे की रेसिपी बहुत ही क्विक और सिंपल है, इसे कोई भी ट्राई कर सकता है। जब भी कुछ मीठा खाने का दिल चाहे तो झटपट बनने वाले इस हलवे को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो हमें यहाँ पर हलवे को मीडियम फ्लेम पर भूनते हुए 8 से 10 मिनट हो चुकी है। आप देख सकते हैं कि सूजी थोड़ी फूलने लगी है और इसका कलर भी पहले के मुकाबले थोड़ा सा चेंज हो गया है। और इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे। तो 8 से 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर भूनने के बाद हम इसे लो फ्लेम पर भूनेंगे और इस स्टेज पर हम इसमें 1 से 1.5 टेबलस्पून जितना desi ghee और ऐड करेंगे। तो halwa बनाते वक्त हमने घी बेचिस में ऐड किया है, तो हम यहाँ पर 3 बार घी ऐड करेंगे। तो पहले हमने 5 से 6 टेबलस्पून जितना घी ऐड किया। कुछ देर तक मीडियम फ्लेम पर भूनने के बाद हमने इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर दिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सूजी का कलर कितना डार्क हो गया है और इसकी भुनाई अच्छे से हो चुकी है। सूजी की भुनाई जब अच्छे से हो जाएगी तो इसमें से बहुत ही बढ़िया महक आने लगती है। तो टोटल 15 से 17 मिनट तक हमने इसे भून लिया है। शुरुआत के 8 से 10 मिनट तक मीडियम फ्लेम पर और फिर लो फ्लेम पर हमने इसे भूना है। और इस स्टेज पर हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। तो दूसरी तरफ हमने 3 कप जितना पानी अच्छे से गर्म कर लिया है, यानी कि हलवे के लिए हम जितनी सूजी ऐड करते हैं उसका 3 गुना पानी हम इसमें ऐड करेंगे और पानी को गर्म करने के बाद ऐड करेंगे। और इसे लगातार चलाते हुए पकाएंगे और पानी को हम एक साथ में ऐड करेंगे, यानी कि 3 कप पानी हम एक बड़े बर्तन में एक साथ ही गर्म करके इसमें ऐड कर देंगे। अगर हमने अलग-अलग करके उसे ऐड किया तो इसमें सूजी की गुठलियाँ भी बन सकती है।
तो अभी इसमें पानी ऐड किए हुए सिर्फ एक मिनट हुई है और आप देख सकते हैं कि सूजी ने सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। और इस स्टेज पर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर एक कप सूजी ली थी, तो एक कप सूजी के लिए एक कप चीनी काफ़ी है। लेकिन अगर आप इसे थोड़ा ज़्यादा मीठा रखना चाहते हैं तो आप इसमें सवा कप चीनी ऐड कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिला लेंगे और आप देख सकते हैं कि चीनी इसमें मेल्ट होने लगी है। और इस स्टेज पर हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे। तो पहले हमने घी में जो ड्राई फ्रूट्स रोस्ट करके रखे हुए हैं उसे इसमें ऐड करेंगे। तो हमने यहाँ पर किशमिश की सारी क्वांटिटी शामिल कर दी है और काजू और बादाम की थोड़ी सी क्वांटिटी हमने गार्निशिंग के लिए रखी है। साथ ही में फ्लेवर के लिए एक चौथाई टीस्पून इलायची पाउडर ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। और अभी भी हमें इस हलवे को लो फ्लेम पर तब तक भूनना है जब तक इसकी हलवे वाली परफेक्ट कंसिस्टेंसी ना आ जाए और ये जो halwa है वो पैन को छोड़ने ना लगे। तो ड्राई फ्रूट्स और इलायची पाउडर ऐड करने के बाद हमने इसे लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए और पका लिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हलवे की परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ चुकी है और ये जो halwa है इसने पैन छोड़ना भी शुरू कर दिया है। इसी के साथ हमारा मज़ेदार सा suji ka halwa बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसमें एक टेबलस्पून desi ghee और ऐड करेंगे। इसे मिला लेंगे। इस तरह जब आप इसमें लास्ट में घी ऐड करेंगे तो इससे हलवे का टेस्ट और भी बढ़िया आता है और हलवे को एक बढ़िया सी शाइन मिलती है। ये देखिए कितना डिलीशियस और danedar suji ka halwa बनकर तैयार हुआ है। सूजी के हलवे की क्विक, सिंपल और इजी रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और हलवे को सर्व करते वक्त हम इसमें थोड़ा सा desi ghee और ऐड कर देंगे और ड्राई फ्रूट्स की जो क्वांटिटी हमने गार्निशिंग के लिए रखी है वो भी ऐड कर देंगे। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।